आज हम ब्लाउज के आस्तीन में डिज़ाइन बनाएँगे। यहाँ पे मैंने आस्तीन कट करके ले लिया है और ये बॉर्डर से हम डिज़ाइन बनाएँगे। बहुत ही आसान है और बहुत ही जल्दी से बन जाता है। तो यहाँ पे मैंने अस्तर का कपड़ा ले लिया है। यहाँ से हम दो इंच की दूरी पे निशान लगाएँगे और इस तरीके से हम यहाँ पे अभी शेप दे देंगे। बहुत ही आसान है ये डिज़ाइन, कोई भी इसे बना सकता है। तो इस तरीके से शेप दे के हम इसको कट करके ले लेंगे। अभी मैंने इसको काट लिया है, ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे शेप आएगा। अभी हम आस्तीन में अस्तर को ज्वाइंट करेंगे। उल्टे साइड से हम यहाँ पे ज्वाइंट करेंगे क्योंकि बाद में हम इसको पलट करके सीधा करेंगे। तो इस तरीके से हम सिलाई लगाएंगे। जिस शेप में हमने कट किया है उस शेप में हम घुमा के इस तरीके से अच्छे से सिलाई लगा करके ले लेंगे। अभी यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है हम इसको कट कर देंगे और थोड़ी थोड़ी दूर पे हम यहाँ पे कट लगा लेंगे। आधा आधा इंच की दूरी पे हमको यहाँ पे कट लगा लेना है और अभी हम इसको पलट करके सीधा कर देंगे। अभी मैंने इसको पलट दिया है और अभी हम कैंची की नोक से ये जो हमारा कोना है उसको हम अच्छे से निकाल लेंगे। निकाल करके कोने को हम यहाँ पे ऊपर से एक सिलाई लगा लेंगे ताकि अच्छे से जो हमने शेप दिया है वो हमारा अच्छे से बैठ जाए। अभी यहाँ से हम इसको घुमाएंगे और पूरे आस्तीन में अस्तर को ज्वाइंट कर लेंगे। अच्छे से हाथ से प्रेस करते हुए सिलाई लगाना है ताकि कहीं पे भी सिलवटें वगैरह ना आए। तभी हमारा अस्तर ज्वाइंट करके हो गया है, ये देखिए। तो अभी जो एक्स्ट्रा कपड़ा है यहाँ पे उसको हम कट कर लेंगे।
अभी यहाँ पे हम लेंगे अपने बॉर्डर का जो टुकड़ा लिया था हमने, उसमें भी हम अस्तर को ज्वाइंट करेंगे। इस तरीके से रखेंगे पहले हम और सीधी सिलाई लगा करके ले लेंगे। अभी हम इसको पलट देंगे और ऊपर से एक सिलाई और लगा देंगे और यहाँ से घुमाते हुए हम पूरे अस्तर को यहाँ पे अटैच कर लेंगे। अभी यहाँ पे जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको भी हम कट कर लेंगे और आजू बाजू से जो भी एक्स्ट्रा है वो सब हम छांट करके ले लेंगे। मैं यहाँ पे अभी लेस लगाऊंगी। येलो कलर का लेस लिया है मैंने यहाँ पे। इसको हम इस तरीके से सीधे रखेंगे और सीधा सीधा हमको लगा देना है। इसको सिलाई लगा करके हम इसको अटैच कर लेंगे बॉर्डर में। अभी मैं इसको घुमा करके एक सिलाई और लगाऊंगी ताकि जो हमारा लेस है वो अच्छे से बैठ जाए। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लेस है उसको मैं कट कर दूंगी और एक बार और यहाँ पे मैं लेस को लगा दूंगी। वापस एक सिलाई लगाएंगे हम यहाँ पे और घुमा करके दूसरी सिलाई भी यहाँ पर हम लगा करके ले लेंगे। यहाँ पे भी जो एक्स्ट्रा लेस है उसको हम कट कर देंगे, धागे वगैरह भी कट कर लेंगे। और अभी हम इस तरीके से रखेंगे अपने आस्तीन को, एक बराबर से हमको अच्छे से रखना है। और यहाँ पे पिन लगा देंगे हम ताकि इधर उधर ना हो। और इस तरीके से हम यहाँ पे इसको सिलाई लगा करके अटैच कर लेंगे। अभी हम पिन को निकाल देंगे और इस तरीके से घुमाते हुए हम यहाँ पे जितना हमने कट किया था उतना भाग में हम इसको अटैच कर लेंगे। तो ये देखिए अभी जो एक्स्ट्रा धागा है वो सब हम कट कर लेंगे। इस तरीके से हमको यहाँ पे अटैच कर लेना है। और अभी मैं दूसरा लेस लूँगी और यहाँ पे अभी हम इस लेस को लगाएंगे इस तरीके से। अभी मैंने ग्रीन कलर का लेस लिया है, ग्रीन और येलो का कॉम्बिनेशन है यहाँ पे। यहाँ पे तो हमको प्लेट नहीं लगाना है, बहुत ही आसानी से लेस हमारा लग जाएगा। और इस तरीके से एकदम शेप में घुमाते हुए हम लेस को लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से पूरे आस्तीन में हम लेस को लगा करके ले लेंगे।
अभी हम यहाँ से घुमा करके जो एक्स्ट्रा लेस है उसको मैं कट कर लूँगी और एक सिलाई और लगाएँगे ताकि लेस हमारा अच्छे से बैठ जाए। ये देखिए, अभी हमारा आस्तीन बन करके एकदम तैयार है। जो यहाँ पे एक्स्ट्रा लेस है, हम इसको कट कर देंगे, धागे वगैरह भी कट करके ले लेंगे। ये देखिए, अभी यहाँ पे पलट करके जो एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको हम कट कर देंगे। शेप में हमको कट करना है। चाहिए तो आप यहाँ पे इस तरीके से पलट करके तुरपाई कर सकते हैं। और हमारा आस्तीन बन करके रेडी है। झटपट से आप देख सकते हैं, बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान है, कोई भी इसे बना सकता है। आप यहाँ पे बॉर्डर की जगह पे दो कलर के कपड़े में बना सकते हैं, मैचिंग अपने साड़ी के हिसाब से कोई अलग कलर का कपड़ा लगा करके यहाँ पे बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाता है, तो आप बना करके देखिए। बहुत ही झटपट बन करके एकदम रेडी हो जाता है हमारा आस्तीन, आप देख सकते हैं। आपको इस तरीके से भी मैं दिखा देती हूँ। देखिए, बहुत ही, ये देखिए, बहुत ही सुंदर बन जाता है झटपट से। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कमेंट करके बताना। आगे और भी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो।